गाल और बाल ही मस सजाओ आजकल बड़ा फैसन चला है गाल और बाल सजाने का नहीं एक आया था भी यहीं बैठा होगा एक लड़का आजकल ऐसी फैसन ऐसी फैसन ऐसा फैसन चला है वो बाल है ना इधर से गाया इधर से गाया चार अंगुल इदर से गए? बीच में रखा हूआ है में उनका क्या हो गए अथमी को? फागल पन तो देखो मैंने कहicer यार, ये है क्या? वो मैं बिहार कर रहा था मैं बिहार करते बंबफी से आ रहा था हाई-वे पर मैंने देखा कि दो आजू बाजू सर्विस लाइन होती है साइड में चलने के लिए इधर सर्विस लाइन इधर सर्विस चार अंगुल की ये सर्विस लाइन बीच में फिलाई ओबर वाहरे आदमी पुरा ट्रेफिक जाम कर रखा है बालों का बाल और गाल कोई सुन्दर मत बनाओ बाल और गाल सुन्दर होने से कुछ नहीं होता है जुवान को सुन्दर बनाओ वणी को सुन्दर बनाओ तो सारी दुनिया अपने प्रती आकर्षित हो जाया करती है कभी विचार किया हजार लीटर नीवू का रस कितना, कितना? हजार लीटर नीवु का राज जदी इस पंडाल में लाके रख दिया जाए एक भी चीटी उसकी तरफ आकरसित नहीं हो दैं हजार लीटर नीवु का राज एक भी चीटी उसके पास नहीं आएगी और एक भून चासनी गिरा दी जाये हजारों चीटियां उसकी तरफ आकरसित हो जाया करती है हजारों चीटियां उसकी तरफ आजाती है अपनी बाणी को नीवू जैसा खटा मत बनाओ अपनी बाणी को चसनी जैसा मीठा बनाने का प्रयास करिये हजारों लोग आकरसित हो जाएंगे मीठी बाणी से हजारों लोग तुम्हारी तरह पाएंगे बाणी में मिठास होना खटा नीवू क्या दसा होती मालम नीवू की विचारा बजार से आता है यू यू दवाया जाता है दवाने के बाद उसे चाकू से काट दिया जाता है दो तुकड़े कर दिये जाते है फिर निचोड़ा जाता है और निचोड़ने के बाद सड़कों पर फैक दिया खटे लोगों की यही स्थिती होगी ध्यान रखना निचोड़े जाओगे सड़कों पर फैके जाओगे सेकड़ों लोग तुम्हारे उपर लाते रखे निकल जाएंगे ध्यान एक महाभारत का युद्धुआ इस देश में एक बात याद रखना ये महाभारत द्रोप्ती के चीर हरन से नहीं हुआ है ये महाभारत जुए में हार जाने से भी नहीं हुआ है ध्यान रखे ये महाभारत सकुनी के पांसे बदलने से भी नहीं हुआ है ये महाभारत इस देश में यदि हुआ है तो ध्यान दखना द्रियोधन के कारण भी नहीं हुआ है यह महा भारत इस देश में यदि हुआ है तो द्रोपती के कारण इस देश में महा भारत की रचना हुआ करती है मानिवार आप विचार करिए जब पांडमों को खंड प्रस्थ दिया गया कि जाओ पांडू पुत्र ग्रतराश्ट ने कहा खंड प्रस्थ तुम्हें दिया जाता है पूरा हस्तनापुर द्रियोधन को दिया जाता है जान रखना प्रस्ताव रखना सुले की बात हुई द्रियोधन ने खंड प्रस्त दे दिया जहां ना पानी वरस्ता था ना जहां फसल होती थी बंजर भूमी जाओ वहा रहो युदिश्ठिर ने कहा अरजुन ने कहा कोई बात नहीं ज़िए हम में ताकत होगी खंड प्रस्त को इंडर प्रस्त बना करके प्रस्त को इंडर प्रस्त में तब्दील कर दिया और इतना सुंदर बनाया आज कितने भी बड़े आर्किटेप्ट हो वो बेवस्था नहीं ला सकते हैं कैसे लोग थे कैसे बुद्धी थी उनकी बिना पढ़े लिखे भी इतना सब कुछ कर लिया करते थे इतना सुंदर महल बनाया पूरी दुनिया में चर्चा हुई कि युदिष्टेर अर्जुन ने इतना सुंदर इंडर प्रस्त बनाया है हजारों लोग देखने जा रहे हैं बहुत कुपशूरत द्रियोधन ने कहा कि मैं भी तो चल के देखू गयात इंडर प्रस्त में और जैसे इंडर प्रस्त पहुँचा द्रियोधन इतना अद्वुत महल था जो दिखता था वो होता नहीं था और जो होता था वो दिखता द्रियोधन ने अपनी धोती समाली उसे लगा कि यार यहां तो पानी पानी दिखाई दे रहा है दोती समाल करके चल रहा है वहां तो पानी था ही नहीं केबल दिखाई देता था आगे देखा द्रियोधन ने रंगोली बनी हुई है चमक पुरे हुए बहुत सुन्दर है अरे बुले यहां से तो आ गया, अब क्या धोती पकड़ना, अब क्या अपने को समालना, इतना सुन्दर आखें फटी की फटी रह गई द्रियोधन की, आगे वड़ा पानी था, गिरा छपाक से पानी में, पूरे कपड़े गिले हो गए, जोरदार अठासवा जरोके से, बड मल के चलना सीखो देवर जी, पानी में किरा हुआ, द्रियोधन भीगा हुआ, द्रोपती ने कहां गिर गई न, अब पता पड़ा कि इन्रप्रस्त क्या है, और हस्तनापुर क्या है, अरे तुम कैसे समलोगे, अंधे का पुत्र, अंधा ही होगा, बस यहां से महाभारत सुर हो जाया करती है, द्रोपती का चीरहनन महाभारत नहीं था, जुए में हारना महाभारत नहीं था, द्रोपती का एक तीखा बचन की अंधे का पुत्र, अंधा ही होगा, बस इतनी सी बचन महाभारत की रचना करते हैं, ध्यान रखिये, उसी दिन द्रियोधन ने कसम खाली, क आज जो भरी सभा में तुने मेरा उपहास किया है तहर जा एक दिन भरी सभा में तुझे नगन नहीं किया तो मेरा नाम भी द्रियोधन नहीं होना चाहिए इतनी सी बाद ध्यान रखना सब्द को समाल के बोलिए सब्द समाल के बोलिए सब्द के हाथ न पाऊं ध्यान रखे एक बाणी जीवन को तवाह कर देती है अपमान किसी का मत करो ध्यान रखना बड़ा आदमी तो छोड़ो छोटा सा तिनका का भी अपमान मत करना बरना कितने भी बड़े युद्धा बन जाओ एक तिनका आँख में चला जाए तो सारा युद्ध धरा रह जाया करता है ध्यान रखे बाणी अच्छी बोलिए किसी को अपमानित मत करिए एक तीखे बचन ने एक कटू बचन ने महाभारत की रचना कर दे ध्यान रखे बीठा बोलो अच्छा बोलो बिपत्तियों को आमंतर्ण मत दो मुसीवत को आमंतर्ण मत दो एक तीखा बचन हजार बिपत्तियों को लेकर अपने साथ आया करता है ध्यान रखे बोलो तो बोलो सदा मीथे बचन जो काम सक्ती से नहीं होते बुकाम मिठास से हो जाया करते है खुदा को भी पसंद नहीं शक्ती जुवान में खुदा को भी पसंद नहीं शक्ती जुवान में इसी लिए नहीं दी हड़ी जुवान में ध्यान रखिए पूरे सरीर में हड़ीयां है जुवान में हड़ी नहीं है क्योंकि शक्ती पसंद नहीं करता वो इश्ynn जवान तो मुलायम होती है ध्यान रखे जवान जितनी मुलायम है बचन उससे ज़्यादा मुलायम होना चाहे एक 비 coin याद रखना जवान में रड्डी तो बिलकुल नहीं होता हैं लेकिन ताकत इस नहीं है कि सारी हड़ियं तुड़वा के रख़िए कर घ्द्रका एक भी हड़ी नहीं पचेगी यह अपनी पर आ गई तो सारी हड़ियं तुड़वादे गी तुम्हारी बहुत ağat पूने जवान का ध्यान रखना आख एक है आख दो है काम एक है यह आख भी देखती है यह आख भी देखती है कांग दो तो है दयाकान भी सुनता है बायाकान् The सुनता है नासा द्वार दो हैं धाइघ नासी का राम देव भावा अनलों बिलों है दो होती ऐं है बड़ी दिक्कत हो गए इस देश इन किसमत मेरी कितना इन्र पूरुश मेरे प्रवचर में अरना टाइम किसके पास महुत scornerा के पास तो और भी नहीं है एक महला से में है रात को बारा बजे तक तो एकता कपूर महीं सोने देती है और सबीरे चार बोजी रामदेव बाबा जगा देते हैं हम करें कहां से आए तुमारे प्रवच्चन में इतने बिजी हैं हम लोग भ्यान रखते हैं समझे मानने बार दो नासा दोर हैं काम एक ही है दो हाथ है काम एक ही है दो पेर हैं काम एक ही है दोनों पेर चला करते हैं लेकिन जुवान अकेली है इकलोती है इकलोती है उलाद है अपनी लीलावति यह साली लीला यही कराती है यही रास लीला करा दे यही राम लीला करा दे लीलावती का साधान इस लीलावती से दो अंगुल की जवान पांच फिट के सरीर का सत्या नास करा सकती है ध्यान रखे ये जो लीलावती वैठी है ना इस पे कंट्रोल रखो कंट्रोल कंट्रोल ध्यान रखे ये जो लीलावती है बहुत नटखट काम करती है पूरे सरीर में अकेली है एकलोती ओलाद है इस मूँ की लिकने एक बात ध्यान रखना ये जो लीलावती है ना है तो अकेली काम डवल करती है ध्यान रखना एक चकना और एक बकना ध्यान रखे जो दो है वो एक काम करते जो अकेली है वो एक चक्ती भी है और मीठा खाना याद रहा पर मीठा बोलना भूल गए ध्यान रखे एक तोता तीखा तीखा खाता है निर्च खाता है तोता मीठा मीठा बोलता है और हम मीठा मीठा खाते हैं बोल दो तीखा तीखा बोलते हैं हमें जुवान से जुवान को शमाल के रखो बाणी शुन्दर बनाओ एक कितनी भी सुन्दर महला हो खूप शूरत महला हो आसमान से उत्री हुई परी हो ध्यान रखो आप सोचते हो ना कि थोड़ी से लिपिष्टिक से हम बड़े अट्रेक्टिव लगेंगे ने ने को बोले महाराज हमारी पीछे क्यों पड़े हो थो ध्यान रखो लिपिष्टिक लगाकर आप सोचते कि हम सुन्दर हो गए है मैं आपसे निविरन करता हूँ ओठ कितने भी सुन्दर बना लो कितने भी लिपिष्टिक लगा लो कितने भी पतले उठ हो जाएें तुम्हारे कितने भी गुलावी उठ हो जाएं लेकिन वानी कड़ भी हो बताई आपका सौंदर कितनी देर टिकने वाला है उठों का सौंदर ये ज़्यादा ने टिका करता है मुझे तो समझ नहीं आता है ये महलाएं लिपिष्टिक लगा के अपने को सुंदर समझती हैं, आदमी तो लिपिष्टिक नहीं लगाता ना, नहीं बारामती का मुझे पतन, लगाते हैं क्या, नहीं लगाते हैं, एक बात बताओ, ये सोचते हैं लिपिष्टिक से सुंदरता वड़ती है, तो लिपिष् है लिपिष्टिक इसटे वह अच्छी हो चहरी की सुन्दरता कितनी देर की आजे घंटे में के एक बाद बता इक सुंधर चहरे को एक तरब देखो गेक्ट तेन तहिंदिक समय हो और लिए बार बार देखो गे किसे भी जी भर जाएगा ध्यान रखेट ध्यान परतNew ज्यादा सुन्दर चहरा कितने दिन अच्छा लएगा एक साल दो साल कितनी भी सुन्दर पत्नी ले आओ बेटा साल भर बाद तो वही हालत है कि वो बड़ बड़ा रही है अपन चुप चाप सुन रहे हैं बैट करके खाना खाएगी तभी बोलेगी ज्यान रखना आदमियों की जिन्दगी इसी में बड़ विचारे हर ठके हुए हारे हुए तो आते हैं दुकान से वो जैसे ही आया और इनकी रामाइंड सुरू हो जाया करती है दिवरानी ने ये कहा जिठानी ने बो कहा तेरी अम्मा ने एक परस्ते भी जा रही है महलाओं से निवेदन है जब पती घर में आये तो उसकी थाली में रोटी परोसो रोटी दिन भर की किच-किच मत परोसो उसकी धाली में वरना थाली भेट करके इतना परिशान उसी समय मैंने एक महला से बोला एक खाती समय क्यों बोलती हो बोले खाती समय तो वो चुपचाप सुनता है मुह में रोटी रहती है सुनते रहता है अपन बोलते जाओ देवी बोलते जा रही बोलते जा रही है वो विचारा खाते जा रहा खाते जारा, क्या करें, इधर सुने या इधर सुने, खारा, यह ऐसी हालत है, जैसे सड़क के किनारे भुट्टा सिखता है न, भुट्टे नहीं सिखते रहते, वह यह खा से हवा करते जारा, भुट्टा सिखते जारा, हवा करते जारा, भुट्टा सिखते जारा, भुट्ट क्या रोटी खाए विचारा इंज़्यां लखो खाते समय तो कहा है कुत्ते को भी परेसान ये तो फेद क्या बोली इतनी तेज ये 12 मती की महला है इतनी तेज, इतनी तेज, इतनी तेज फिरक दिन दो पती पत्नी बजार गए पती ने पत्नी से कहा तू कहे फैसन है तू कहे तो एक कुटा खरीद ले पत्नी ने उपर से नीचे तक देखा बोले क्या जरूरत है बोले जब से तुम मिले हो कौन बोला हर तमन्ना पूरी हो गई ने ध्यान रखिये माने बाद यूधर था भोट जोरह से रोला था पत्नी ने कहा देखी भी नहीं सकते हो बच्चा रो रहा है में खाना बरा रही हूँ तो पहले सुनतो ले काई के लिए रो रहा है आरे जो भी रो रहा कर दो पूरा पोले नहीं पहले सुन बोले क्या यह रो रहा है कि मुझे गदे पे बैठना है तो पत्नी ने का कंदे पे बिठा के तीन चक्कर नहीं लगा सकते क्या कुछ लोगों को घर जाके समझ में आहेगा ध्यान रगी एक बार यही तुर गड़ना गड़ गई एक बच्चे ने पूछा अपनी मम्मी से कि मम्मी एलबम साधी में दूला गोड़ी पर बैठ करी क्यों आता है गधे पर बैठ के क्यों नहीं आता है बोले बेटा एक गधा दूसरे गधे पर नहीं बैठ सकता है मांडे मीठा बहुत मीठा बोली जिन्दगी में मीठी बाणी बोलिए विचार करना है आपको बाणी में मिठास भरो लिपिष्टिक से जीवन सुन्दर नहीं होता है लिपिष्टिक की सुन्दर ता एक दिन दो दिन तीन दिन साल भर वाद वो चहरा बेकार लगने लगता है यान रखना लेकिन वाणी मीठी हुई न तो मिलते समय भी अच्छा लगता है और बिछुड जाओ मीठी वाणी की याद जब जब आती है तब तक सुक की अनभूतिया प्रारम हो जाया करती है मीठी वाणी तो वो होती है विछनने के बाद भी आदमी को याद रहा करती है ज्यान रख्यें मैंने बारा मती में अभी जादा घूमा नहीं हूँ उदर गया था पीछे एक दिन इतने सुन्दर मकान मैंने का क्या गजब कर रही है भाई मैं तो आया था गाउं समझ के लेकिन ये तो सहरों को भी पीछे कर रहा है ज्यान रख्यें डाउट है तो तालीमत बजा इतने कि इतने खूबसूरत पर नीचर लगा है मकानों में विदेशी टाहिं लगे हुए है ज्यान रखना इतनी सुन्दर डिजाइन है महंगा पर नीचर महंगी कार खड़ी है दर्वाजी के बाहर विदेश से परते मंगा के लगाए गए है एक से एक सीनरी लगी हुई है कि उसमें अपना चेहा दिखाई दे जाए एक बात बताओ मेरे भाई जिसका बहुत महंगा मकान हो बहुत सुंदर फरनीचर लगा हो बहुत अच्छा सोपा सेट हो डाइनिंग सेट बहुत सुंदर हो ठ्रेसिंग टेबिल बहुत सुंदर हो अलमारियां बहुत सुन्दर हो एक बात बताना और कोई उस घर में जाए बस सब कुछ सुन्दर हो आपकी देखकर आँखें फटी की फटी रह जाएं कितना सुन्दर मकान है लेकिन एक बात बताएए सब कुछ सुन्दर हो लेकिन उसमें रहने वाले को बोलने का तमीज ना हो वो बत्तमीजी से बात करता हो एक गिलास पानी भी ना पिलाता हो और तुम गए और उसने इतना भी नहीं कहा कि भाई साब आईए बैठिये तो बताएए उस मकान की सुन्दरता याद रहेगी आपको जाने के बाद या उस आदमी का बेवहार याद रहेगा आपको जाने के बाद ध्यान रखिए आप उस घर से निकल के जाएंगे जिस मकान को बहुत सुन्दर कह रहे थे वो मकान डिलिट हो जाएगा और आदमी की बोली और बेवहार जिन्दगी भर याद रहेगा और एक बात मैं आप से कहता हूँ एक का मकान तो बहुत सुН्दर नहीं है बहुत कीम्ती मकान नहीं है साधारण से फ्लेक्ट में रहता है लेकिन जैसे तुम जाते हो बड़े आदर से बोलता है बड़े अदब से बात करता है आये भाई साब बैठिये ठंडा लेंगे या गरम लेंगे आप क्या लेना चाहते हैं मीठा लेंगे नमकी अरे नहीं नहीं कुछ आरे भाई साब आए हो कुछ तो लेकर जाना पड़ेगा ऐसा नहीं हो सकता हमारे यहां कपकप पधारते हो आपको जरूर कुछ लेना होगा आपको भूख भी नहीं है तो भी उसके बेवहार और मिठास के कारण आपको खाना पड़ेगा आप एक बात बताईए मेरे भाई जब आप घर चले जाओगे वो सुन्दर मकान याद करोगे या उसका दुर बेवहार याद करोगे घर जाओगे गटिया मकान याद करोगे आदमी का बेवहार याद करोगे ध्यान रखिये सुन्दर मकानों को याद नहीं किया जाता है सुन्दर वानी और बेवहार को याद रखा जाता है